हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू सिम्मी कीचन, आज मैं आपके साथ आलू टिकी की रेसिपी शेयर करने जारी हूँ, जो आप कभी भी अचानक मन करने पर घर पर रखे सामान से फटाफट बना सकते हैं और एकदम क्रिस्पी बनेती है, तो चलिए इसकी क्रिस्पीनेस की आ मैंने यहां लिए हैं छे उबले हुए आलू जिनने पहले ठंडा किया और बाद में मैश किया है, साथ में दो चमच बारी कटा हुआ हरा दनिया लिया है, दो से तीन हरी मिर्च बारी कटी हुई और हाफ कटोरी चावल का आटा लिया है, थोड़ी सी चीली फ्लेक्स ली हैं और साथ में काला नमक भी अब सबसे पहले हम तीन चम्मत चावल का आटा एड़ कर लेते हैं और साथ में हरा धनिया, हरी मिर्च और नमक और चीली फ्लेक्स भी एड़ कर लेते हैं अब इसमें थोड़ा सा सफेद नमक भी एड़ कर लेते हैं और इसे अच्छे से mix करते हुए डो की तरह prepare कर लेंगे अगर आपको binding बनाते समय जरूरत लगे कि थोड़ा सा हमारी binding बनने में प्रिशानी हो रही है तो आप चावल का आटा थोड़ा सा और mix कर सकते हैं आलो बिल्कुल अच्छे से mix करके हमें डो की तरह बना लेना है अब हाथों पर थोड़ा सा oil लगाएंगे ताकि यालू हमारे हाथों पर चिपके नहीं अब थोड़ा सा पेश्ट लेते हैं और इसे गोला बना लेते हैं और धीरे से press करके इसको टिकी की shape दे देंगे इस तरीके से सारी टिकी बना कर तयार कर लेते हैं पर इसे से सारी इस लेते हैं बना लेते हैं तो पाल लेते हैं अब एक कड़ाई या पैन में ओयल गरम करने के लिए रख लेते हैं ओयल हमारा गरम हो गया है अब इसमें टिक्की फ्राई करने के लिए डाल देते हैं जब टिक्की हमारी ओयल में डाल दी है तो उसके कुछ देर तक टिक्की को बिल्कुल भी हिलाना नहीं है यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को लो रखना है लो फ्लेम पर हमें टिकी को फ्राई करना है हमने इसमें चावल का आटम मिक्स किया है अगर हम इसे लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करेंगे झाल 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 अब टिकी हमारी बनकर त्यार है एकडम क्रिस्पी टिकी बनी है आप इसे सोसिया मेठी चटनी के साथ और हरेदनी की चटनी के साथ भी सरू कर सकते हैं ये देखिए मैं आपको चटनी के साथ सरू करके दिखा देती हूँ सबसे पहले हम गर्मा गर्म टिकी लेंगे उस पर इमली की खटी मिठी चटनी डालेंगे और बाद में हरेदनी की चटनी और साथ में चार्ट मसाला भी एड़ कर लेते हैं और गार्निश के लिए इसमें थोड़ा सा अनारदाना भी यूज़ कर लेते हैं तो बताईए आपको मेरी टिक्की की रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना और मेरे चैनल पर अगर पहले बार आए हैं तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत बूलना थैंक यू